Hello and welcome to my channel all views. मैं रंजीत सिंह आपका स्वागत करता हूं। आज देखेंगे Darbhanga Airport Issue क्या है, ठीक है। हैशटैग RunwaydarbhangaAirport ये ट्विटर पर काफ़ी trend कर रहा है, लोग सवाल पूछ रहे हैं, लोग काफ़ी नाखुश हैं बिहार सरकार से और केंद्र सरकार से भी बिहार के लोग। तो देखेंगे क्या है एयरपोर्ट इशू और Darbhanga Airport की हिस्ट्री के बारे में जानेंगे और क्या फ्यूचर है उसके बारे में भी समझेंगे। और ये आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट इसलिए है कि बिहार में और भी airports हैं, उसके बारे में थोड़ा सा समझना होगा आपको और जानना होगा कि कौन सा एयरपोर्ट कहाँ है। और ऑब्वियस सी बात है, जब Darbhanga Airport अगर न्यूज़ में है तो ये आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्या है खबर, ये आप देखिए ट्विटर पर runway Darbhanga airport more than 46,000 अभी तक इस पर ट्वीट आ चुके हैं। हुआ क्या है कि आपको पता है कि Darbhanga Airport को बनाने का काम चल रहा है, ठीक है। और सरकार ने, बिहार सरकार ने या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने कितनी बार ये अनाउंस किया कि ये शुरू होने वाला है, शुरू होने वाला है, और अभी रिसेंटली भी अनाउंस किया कि एयरपोर्ट बन के तैयार है। पर ये खबर ऐसी आ रही है कि वो सब कुछ तैयार हो गया, बिल्डिंग तैयार हो गया, पर रनवे ही रेडी नहीं है अभी तक, तो कैसे प्लेन दौड़ेगी। तो ठीक है, इस तरह के हो रहे हैं। तो जैसे ही ये देखिए आस्क Hardeep Puri, ये जैसे ही खबर आया कि Hardeep Puri जो हमारे civial aviation minister हैं वो लाइव सवाल लेंगे टीवी पर, वो आंसर देंगे, तो लोगों ने काफ़ी ऐसे ट्वीट्स करने शुरू किए रनवे दरभंगा के बारे में, Darbhanga Airport बोलिए, काफ़ी सारे चीज़ ट्वीट करने लगे, ठीक है। और लोगों, लोगों ने याद दिलाने लगा कि देखिए आपने किस तरह से कहा था कि देखिए जैसे जयंत सिन्हा जी हैं हमारे बिहार के स्टेट civial aviation minister, तो इन्होंने भी बताया था कि Darbhanga Airport भी अब उसी कैटेगरी में, जैसे पटना और गया होता है उसी कैटेगरी में हमारा दरभंगा भी अब आने वाला है और यहाँ पर भी फ्लाइट स्टार्ट होने वाली है, ठीक है, operation स्टार्ट होने वाला है। तो यानी जैसे ही ये खबर आई कि Hardeep Puri जी आंसर्स देंगे क्वेश्चन के, तो लोगों ने ट्विटर पर क्वेश्चंस करने शुरू किए, ठीक है। और RunwaydarbhangaAirport अपना ट्विटर पे हैशटैग इस्तेमाल किया। ये सिर्फ आज की बात नहीं है, कल ऐसा हो रहा था कि industry in bihar बोल के, अ, ट्विटर पर एक trend जो था वो चल रहा था, वो भी ऐसा ही था कि लोग सरकार से सवाल कर रहे थे, बिहार सरकार से, कि क्यों बिहार में आप इंडस्ट्री नहीं बनाते हैं वगैरह वगैरह। तो देखेंगे सारा इशू को, उससे पहले थोड़ा सा समझते हैं Darbhanga Airport के हिस्ट्री को। तो मैं आपको बता दूं कि Darbhanga Airport की हिस्ट्री शुरू होती है 1950 में, ठीक है। वर्ल्ड वॉर टू ख़त्म ही हुआ था 1949 में, ठीक है। और उसके बाद क्या हुआ कि महाराजा कामेश्वर सिंह बहादुर, जो दरभंगा महाराज हुआ करते थे उस वक्त, इनके पिताजी भी बहुत बड़े इन्वेस्टर थे, बिजनेसमैन थे। आपको बता दूं कि 1908 में इनके पिता ने बंगाल नेशनल बैंक जो खुला था उसमें भी हिस्सेदारी थी उनकी, इनके पिताजी की। तो ये काफ़ी अच्छे खासे घराने से थे और ऑब्वियस सी बात है महाराज थे, तो इनके पास पैसे की कमी नहीं थी, तो इन्वेस्टमेंट कर सकते थे। तो एक दरभंगा एविएशन नाम की प्राइवेट कंपनी थी, उसके साथ मिलके इन्होंने अपनी प्राइवेट एयरलाइंस शुरू की, ठीक है। प्राइवेट एयरलाइंस शुरू करने के लिए उन्होंने क्या किया, Darbhanga Airport बनाया और क्या किया कि तीन, तीन मिलिट्री के जो डगलस डी सी थ्री एयरक्राफ्ट थी वो खरीद ली। अब ये सब बात है वो रिटायर होने वाली होंगी मिलिट्री से, तो इनको खरीद लिया इन्होंने, ठीक है। और ये लगभग बारह सालों तक चला, लेकिन ये कंपनी जो है उन्नीस सौ बासठ में बंद हो गई। तो ये देखिए डगलस डी सी थ्री है और ये महाराजा कामेश्वर सिंह की फ़ोटो है, ठीक है। दरभंगा महाराज इन्हें भी कहा, इन, इन्हें ही कहा जाता है, ठीक है। दरभंगा महाराज के नाम से भी ये मशहूर हैं। अब हुआ क्या, नाइनटीन सिक्सटी टू में आपको पता है कि इंडिया और चाइना के बीच में एक वॉर हुआ। उस समय क्या हुआ कि इंडियन एयरफोर्स ने इस एयरपोर्ट को एक्वायर कर लिया। उसके अलावा अलावा बिहार के और भी बहुत सारे जो एयरपोर्ट थे उनको एक्वायर कर लिया, ठीक है। एयरपोर्ट बेसेस अपने बनाए हर जगह। तो जैसे आप देखिए अभी भी बिहटा एयरफोर्स स्टेशन है, वहाँ पर बिहटा एयरपोर्ट है, darbhanga airport के बारे में आप पढ़ ही रहे हैं, गया एयरपोर्ट तो ऑपरेशनल हो ही चुका है, तो ये अभी इंडियन एयरफोर्स के स्टेशन नहीं है, ये ये अभी ऑपरेशन हो चुका है। मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि और भी बिहार में कौन सी airports हैं। जयप्रकाश नारायण एयरपोर्ट आपको पता है पटना में है, यही हमारा मेन एयरपोर्ट है बिहार का। और गया दो मेन एयरपोर्ट है, रक्सौल एयरपोर्ट है, PurneaAirport है, मुजफ्फरपुर एयरपोर्ट है, मुंगेर एयरपोर्ट है, सेबे एयरपोर्ट है। मैं आपको बता दूं ये रक्सौल एयरपोर्ट एक बार BPSC एई के एग्जाम में ऑलरेडी आ चुका है कि रक्सौल एयरपोर्ट कहाँ है, ठीक है। तो ये सारे नाम इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके लिए। तो ये सारे स्टेशंस भी एयरपोर्ट स्टेशंस अभी बिहार में हैं। अभी जो इशू चल रहा है darbhanga airport को लेकर हो रहा है, क्योंकि ये क्या हुआ कि उड़ान स्कीम में इसे शामिल किया गया था और भी एयरपोर्ट्स देश के शामिल किए गए थे उड़ान स्कीम में। आपको बता दूं कि उड़ान स्कीम उड़ेगा देश का आम नागरिक। दो हज़ार सत्रह में पीएम मोदी ने अनाउंस किया था कि जो भी पोटेंशियल airports हैं, ठीक है, उनको क्या किया जाएगा, ऑपरेशनल किया जाएगा, उनको डेवलप किया जाएगा और फिर वहाँ से फ़्लाइट्स ऑपरेट करेंगे, उनका कमर्शियल यूज़ होगा, वहाँ से लोग आवागमन करेंगे फ़्लाइट के थ्रू, ताकि क्या हो सके अगर इस तरह से बहुत सारे फ़्लाइट्स उड़ेंगी, ठीक है, और हर शहर की कनेक्टिविटी हो जाएगी तो एयर ट्रैवल अफोर्डेबल बन जाएगा और वाइड स्प्रेड हो जाएगी। जो हमारा एयर ट्रैवल है ये लोगों तक पहुँच सकेगा और लोग लोग जैसे ट्रेन को इस्तेमाल करते हैं, कुछ दिनों में एयरप्लेन को भी, एरोप्लेन को भी उसी तरह से इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे और लोगों की टाइम बचेगी, जिससे डेवलपमेंट प्रोसेस तेज़ होगा, बिजनेसेस बढ़ेंगी, बहुत सारी चीज़ें होंगी। तो दरभंगा को एक उसी स्कीम के तहत चुना गया था, उड़ान स्कीम के तहत, कि इसको डेवलप किया जाए और एयरफोर्स बेस जो हमारा ये स्टेशन है इसको एयरफोर्स स्टेशन से कन्वर्ट करके एक पूरा फुली डेवलप्ड एयरपोर्ट बनाया जाए और जहाँ से कमर्शियल operation हो सके। तो इसकी फंडिंग के लिए क्या हुआ, फंडिंग के लिए जैसा ही अनाउंसमेंट हुआ सौ करोड़ रुपए डबल ए आई जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है उसने घोषित की, ठीक है, बिल्डिंग्स बनाने के लिए, वहाँ के पार्किंग एरिया बनाने के, रीकारपेटिंग के लिए, ठीक है। और ये काम दिसंबर दो हज़ार अठारह में शुरू हो गया। और आपको पता है कोई भी चीज़ जब होती है तो लैंड एक्विजिशन का काम होता है वो स्टेट गवर्नमेंट का होता है। तो स्टेट गवर्नमेंट में इकतीस एकड़ लैंड जो लगभग आपको बताऊँ पचास बावन बीघे के करीब होता है, उसके लिए एक सौ इक्कीस करोड़ रुपये का अनाउंसमेंट किया।
ठीक है। और ये पूरा काम जोर शोर से चला तब जब लोकसभा इलेक्शन होने वाला था, काफ़ी ज़ोरों शोरों पर चला। ऐसा मैंने ऐसा न्यूज़ रिपोर्ट्स कहती हैं कि जब लोकसभा का इलेक्शन था तब ये काम काफ़ी ज़ोर शोर से चला, ठीक है। और ऐसा लग रहा था, और इवन गवर्नमेंट ने भी अनाउंस कर दिया कि अगस्त या सितंबर या अक्टूबर 2019 तक ये ऑपरेशनल हो जाएगा एयरपोर्ट, पर ऐसा हुआ नहीं। आपको बता दूं कि लेटर ऑफ अवार्ड भी जारी हो गया था स्पाइस जेट को कि स्पाइस जेट अपनी operation दरभंगा से शुरू करेगी और हफ्ते में सातों दिन चलेंगी, सात दिन चलेंगी हफ्ते में ये, और डेली चलेंगी लगभग। तो इस तरह की जो लेटर ऑफ अवार्ड थी वो स्पाइस जेट को दे दी गई थी, यानी सब कुछ तैयार हो गया था, सब कुछ अनाउंसमेंट हो गया था, पर अभी तक, मैं अब 2020 में बात कर रहा हूँ, अभी तक कुछ भी स्टार्ट नहीं हुआ है। और कब कब डेट दी जा रही थी? अगस्त में। फिर इस अगस्त सितंबर डेट को चेंज करके फिर बोला गया कि जनवरी 2020 में शुरू हो जाएगा operation, पर आपको पता है जनवरी में भी स्टार्ट नहीं हो पाया, वगैरह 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 वगैरह। और बार बार सरकारें ये डिले करते आ रही हैं, डिले करते आ रही हैं, और क्लियर कभी भी नहीं बता रही हैं कि कब ये शुरू होने वाला है। तो अभी क्या हुआ है, अभी आपको पता है कि कोविड के बाद माइग्रेंट वर्कर्स रिटर्न आए हैं बिहार में, ठीक है। तो उसके बाद उन लोगों के सपोर्ट में नेटिजन्स क्या कर रहे हैं, ये बिहार गवर्नमेंट से डिमांड कर रहे हैं कि आप बिहार में ही इंडस्ट्रीज़ लगाइए, ठीक है, बिहार में ही आप जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करिए इन माइग्रेंट वर्कर्स के लिए या फिर लोगों के लिए भी, ताकि हमें बाहर ना जाना पड़े। और लोग इस एयरपोर्ट को एक अपॉर्चुनिटी की तरह देख रहे हैं कि जो नॉर्थ बिहार है उसकी काफ़ी हालत सुधर जाएगी अगर एयरपोर्ट यहाँ से ऑपरेशनल हो जाए तो। वो लोग आएंगे जाएंगे, वहाँ पे कुछ लोग आसपास के तो एटलीस्ट ज़रूर अपनी लिवलीहुड कमा सकेंगे वहाँ पर, ठीक है, एयरपोर्ट के आसपास। तो इस वजह से भी इसका इम्पोर्टेंस है और ज़्यादा ये trending कर रहा है। लोग सवाल, कुछ लोग सवाल पूछ रहे हैं Hardeep Singh Puri से, कुछ लोग स्टेट गवर्नमेंट से पूछ रहे हैं, और कुछ लोग इसको इससे भी जोड़ के देख रहे हैं कि अगर ये ऑपरेशनल होता है तो लोग बाहर नहीं जाएंगे, कुछ लोग यहीं रुकेंगे और आसपास और काफ़ी बिजनेस बढ़ते हैं, क्योंकि एक एयरपोर्ट के आसपास काफ़ी सारे बिजनेसेस बढ़ जाते हैं धीरे धीरे, तो वो सारी चीज़ें भी हैं, ठीक है। आपको एक चीज़ बता दूं कि इसके लिए एक ऐसा प्रपोजल भी आया था कि जो darbhanga airport है उसका नाम विद्यापति रख दिया जाए, जो हमारे मैथिली के एक काफ़ी मशहूर पोएट हुआ करते थे, ठीक है, विद्यापति जी, उनके नाम पर विद्यापति एयरपोर्ट नाम रखने का इसका प्रपोजल भी आया था। पता नहीं शायद अभी तक ये हुआ नहीं, फ्यूचर में हो सकता है ये। अभी तक अगर मैं क्या कहूँ एयरपोर्ट ही ऑपरेशनल नहीं हुआ है तो उसकी नाम बदलने की कोई बात ही नहीं आती है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आया होगा darbhanga airport issue क्या है और क्यों रनवे, जो RunwaydarbhangaAirport है या darbhangairport बोल के जो भी trend कर रहा है ट्विटर पर, वो क्यों trend कर रहा है, ठीक है। तो ये सारा कुछ इशू था दरभंगा airport के रिलेटेड। I hope आपको कुछ समझ आया होगा। Thank you so much. आपको अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे साथ जुड़ जाइए और मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए। Till then bye bye.